refresh rate का क्या मतलब होता है और हमारी आंखों के लिए कितना refresh rate सही रहता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। refresh rate का मतलब होता है कि कोई भी मोबाइल या टीवी की जो स्क्रीन है या आपके किसी लैपटॉप कंप्यूटर की स्क्रीन है, वो स्क्रीन पर किसी भी फ़ोटो को एक सेकंड में कितनी बार रिफ़्रेश किया जाता है उसको refresh rate कहते हैं। यानी कि जो जितना ज़्यादा refresh rate होगा उतना आपको स्मूथ दिखाई देगा और जितना कम होगा उतना आपको देखने में उसको अच्छा नहीं लगेगा। यानी कि जो पुरानी स्क्रीन पर आप कई बार टीवी देखते हैं या लैपटॉप में देखते हैं तो आपको हल्का हल्का हिलता हुआ दिखाई देता है सब कुछ, कि धीरे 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 जैसे एक हाथ अगर लेफ़्ट से राइट जा रहा है तो वो धीरे झटके खाता हुआ जा रहा है, बीच बीच में गायब सा हो रहा है। लेकिन अगर ये refresh rate 240 का है तो आपको बिल्कुल स्मूथ वो जाता हुआ दिखाई देगा। तो एक सेकंड में स्क्रीन को कितनी बार रिफ़्रेश किया गया है, यानी कि कितनी बार पिक्चर जो फ़ोटो वहाँ पर आ रही है वो बदली गई है, उसको refresh rate कहते हैं। जो आम टीवी होते हैं वो उनका refresh rate जो है पहले 30 का होता था, फिर 45 होता था, आजकल नॉर्मली जो है 60 का होता है, यानी कि 60 बार जो है एक सेकंड में उस पिक्चर को बदला जाता है, रिफ़्रेश किया जाता है। और जो हमारी आंखों के लिए सबसे सही रहता है वो 120 से ज़्यादा का होना चाहिए refresh rate, यानी कि मिनिमम 120 का refresh rate जो है वो हमारी आंखों के लिए ज़रूरी है, ठीक है। उससे ज़्यादा जितना होगा उतना स्मूथ हम देख पाएंगे। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोज़ को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।